तो डेटा फील्ड के बारे में बहुत ढेर सारे कंफ्यूजन, बहुत ढेर सारे डाउट्स हैं एंड कुछ ऐसे कंफ्यूजन, कुछ ऐसे डाउट्स जो मेरे को फ्रीक्वेंटली मेरे को लोग आके पूछ रहे होते हैं, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में एक ऐसे बंदे से मिलाना है जो आपके सारे डाउट्स, सारी चीजें क्लियर कर देगा एंड आपको मोटिवेशन दे रहा होगा कि आप किसी भी फील्ड में हो, आप इस फील्ड में data science में घुस सकते हो। आपको इंटरव्यू एक्सपीरियंस के बारे में बात कर रहे होंगे, क्या क्या चीजें उनसे पूछी गई उसके बारे में भी बात कर रहे होंगे कि आप क्या मतलब एक्सपेक्ट कर सकते हो अगर आप डेटा फील्ड में घुस रहे हो। एक ऐसा बंदा जो जिनका नाम है Sourav Karmakar, जो कि एक प्रोडक्ट सपोर्ट एग्जीक्यूटिव की तरह काम कर रहे थे एंड उन्होंने ट्रांजिट किया data science में एंड अपनी सैलरी 6x की, that is 6 times अपनी बढ़ाई सैलरी। एंड वो एक क्या नाम है, कैसे स्टार्ट किया था, ELECTRICAL ENGINEER थे, ELECTRICAL ENGINEER होते हुए ग्रेजुएट जैसे अपना कंप्लीट किया। उसके बाद वो टीसीएस में जानते ही मोनोटोनस वर्क था, इस वजह से उन्होंने अपना ट्रांजिट किया फील्ड, फिर से स्विच किया। स्विच करने के बाद कॉग्निजेंट में आए, कॉग्निजेंट में भी सिमिलर काइंड ऑफ वर्क, फिर बेंच पे आ गए, बेंच पे आने के बाद डिप्रेशन में आ गए। डिप्रेशन में आने के बाद क्या हुआ भैया, उन्होंने पाइथन के बारे में पढ़ना चालू किया। उसके बाद फिर ट्रांजिट किया data science में एंड वो अभी बहुत ही अच्छी जगह काम कर रहे हैं, टाइगर एनालिटिक्स। अगर आप डेटा फील्ड से कहीं से भी रिलेटेड हो, रिसर्च करते हो, पता है, काम कर रहे हो, तो डेफिनेटली टाइगर एनालिटिक्स के बारे में 100% सुना होगा। तो उसी में हम बात करने वाले इंटरव्यू एक्सपीरियंस के बारे में बात करेंगे एंड आपको वो कॉन्फिडेंस दे रहे होंगे कि भैया आप कोई भी फील्ड से हो, आप इस फील्ड में घुस सकते हो। If you are from any field, any graduate, you can enter into data science field. And आपको क्या क्या स्किल्स चाहिए होंगे, क्या क्या चीजें चाहिए होंगे, क्या क्या रोड मैप चाहिए होंगे, क्या क्या रिसोर्सेज चाहिए होंगे कि आप कर सकते हो, उसके बारे में बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं the very first thing that is summary के बारे में एंड इनके बारे में। इनका नाम है Sourav Karmakar, जो कि एक सक्सेसफुल data scientist की तरह अभी टाइगर एनालिटिक्स में काम कर रहे हैं, जो अभी ट्रांजिट किया है रिसेंटली अपनी फील्ड एंड 6 टाइम इनकी सैलरी बढ़ चुकी है अभी। एंड इसमें अभी बेसिकली यहाँ पे देख सकते हैं ना, सौरभ जो है बेसिकली इलेक्ट्रिकल ग्रेजुएट थे एंड जैसे ही इन्होंने टीसीएस में ज्वाइन किया 3.21 इनका पैकेज था, 3 साल तक काम किया। उसके बाद फिर मोनोटोनस वर्क था, मोनोटोनस वर्क के बाद एंड जो salary hike होती है टीसीएस में आपको पता ही बहुत ज्यादा नहीं हो रही होती है। एंड salary hike के बाद फिर कॉग्निजेंट में घुसे, कॉग्निजेंट में स्विच किया, स्विच करने के बाद कॉग्निजेंट में बहुत कम हाइक मिली। उसके बाद रियलाइज किया कि वर्क कल्चर ऑलमोस्ट सिमिलर है, कुछ खास डिफरेंस नहीं पड़ रहा है चीजों में। उसके बाद फिर क्या किया, अपॉन ज्वाइनिंग बेंच में found himself on bench, basically anxiety आ रही होती, बहुत डिप्रेशन आ रहा होता, काफी चीजें हमारे दिमाग में चल रही होती है जब हम लोग बेंच में होते हैं, because policies, her company की पॉलिसीज होती हैं, कुछ टाइम बाद आपको सैलरी भी नहीं मिल रही होती, प्रोजेक्ट्स अगर नहीं मिल रहे हैं, वो सारा आपको प्रॉब्लम, आपका एक्सपीरियंस खराब हो रहा होता है। उसके बाद फिर इन्होंने क्या किया, अपने फ्री टाइम का प्रोडक्टिव यूज किया, इनिशिएटिव लिया एंड पाइथन प्रोग्रामिंग सीखना चालू किया। उसके बाद अपनी स्किल्स इंप्रूव किए एंड इन्होंने अपना पाइथन जो आइडल आवर्स थे उसमें पाइथन सीखा। पाइथन सीखने के बाद इन्होंने ट्रांजिट किया प्रॉपरली। कैसे ट्रांजिट किया, सौरभ ने अपना डेवलप किया strong passion in Python and desire to work in more frequent, ठीक है, मतलब अपना चाहा कि हाँ इस फील्ड में घुस जाऊं।
उसके बाद however he was given a tiresome basically and repetitive data migration अपना काम किया, डेटा माइग्रेशन पे काम किया, टास्क किए, जॉब किया। उसके बाद फिर अभी ये बेसिकली अपने सारे स्किल सीखने के बाद इसमें घुस गए। तो definitely Saurabh had a high ambition, तो आपके पास भी ये एम्बिशन है तो आप भी कर सकते हो। इन्होंने odinschool का बूट कैंप फॉलो किया था, जो जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट दे दूंगा। अभी हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे क्या क्या बेनिफिट्स हो रहे होते हैं, क्या क्या चीजें आपको मिल रही होती हैं। इसमें आपको अनलिमिटेड जॉब अपॉर्चुनिटीज भी मिल रहे होते हैं, वो आपको बेनिफिट्स मिल रहा होता है। अदर देन that आप ये देख सकते हो सौरभ का जो एक्सपीरियंस, इंटरव्यू एक्सपीरियंस था, basically Saurabh attended many interviews with the PwC हुआ है, उसका Genpact before the insightful and share all the experience of the data science aspirant. अगर आप हो तो डेफिनेटली आपको ये 3-4 क्वेश्चंस आपको जानने चाहिए। The very first round, the first round generally consist of a basic, जो आपका बेसिक डेफिनेशन, क्रूशियल कंसेप्ट्स रहते हैं, एक्सप्लेनेशन रहता है, उसके बारे में हो रहा होता है। And this is more about ice breaking round. Ice breaking round मतलब कि आपको क्या क्या चीजें आती हैं, ऊपर से क्या क्या चीजें आती हैं, डेप्थ में क्या क्या चीजें आती हैं, वो आपको पूछा जा रहा होता है। Random forest concept is pretty important, तो उसके बारे में आप पढ़ लेना। सो माइट लर्न it thoroughly, तो रैंडम फॉरेस्ट कॉन्सेप्ट जरूर पढ़ लेना। उसके बाद फिर questions on statistic, probability, Python, SQL, इन सब के बारे में हम लोग सीख रहे होते हैं। उसके बाद ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। The level of the questions are very easy to medium रहता है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रहता है। एंड अगर आप पाइथन वगैरह सीख जाते हो तो आपके लिए ना data science की फील्ड या data science का जो जर्नी होता है काफी ईजी और अच्छा हो रहा होता है। उसके बाद फिर यहाँ पे आप देख सकते हो सेकंड एंड थर्ड राउंड जो होता है that is interview round होता है, जिसमें आपको प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस, because आप बूट कैंप जब आप पढ़ रहे होते हो odinschool का, उसमें आपको प्रैक्टिकल बेस्ड लर्निंग करा रहे होते हैं, तो आपको प्रोजेक्ट्स के थ्रू आपको लर्निंग करा रहे होते हैं। तो प्रोजेक्ट्स आपको पहले से रहते हैं, आपके पास प्रोजेक्ट रहते हैं, आपके पास लर्निंग रहती है, उसके बारे में क्वेश्चंस रहेंगे, काउंटर्स रहेंगे, डिफिकल्टीज के बारे में पूछा जाएगा, वो सारी चीजों के बारे में आपको बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इंटरव्यू को, डेफिनेटली वो आपको आना चाहिए। एंड बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरव्यू में प्रोजेक्ट्स लेकर जाना। उसके बाद it doesn't matter that if you have only one project to show, make your explanation thorough and professional as possible. जब सही से सारी चीजें, टेक्नोलॉजीज का यूज करो, कंसेप्ट्स का यूज करो, टर्म्स का यूज करो, फैक्ट्स का यूज करो, डेफिनेटली आपको वो इंटरव्यू, वो एक्सपीरियंस मिल रहा होगा। उसके बाद जो भी अपने लाइक डिफरेंट डिफरेंट फील्ड से हैं, इन्होंने ये यहाँ पे मेंशन किया है कि कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, कोई भी आप एजुकेशन बैकग्राउंड से हो आप इस फील्ड में घुस सकते हो, आपको कमिटमेंट चाहिए। एंड किस तरह इन्होंने घुसा उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। जब से पहले हम लोग लिंक पर टैप करेंगे जो डिस्क्रिप्शन में दिया उसको खोलेंगे। उसके खोलने के बाद हम लोग इस वाले पेज पर आते हैं जिसके अंदर आपको लाइव बूट कैंप, मतलब आपको लाइव data science का कोर्स है पूरा, जो आपको सारी चीजें सिखा रहा होगा। 6 महीने में आपको जॉब रेडी बना रहा होगा एंड आपको अनलिमिटेड जॉब अपॉर्चुनिटीज मिल रही होंगी, because आपको प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, आपको एप्लीकेशन बेस्ड लर्निंग करा रहा होगा, तो आपको ना टैकल करने के लिए, इंटरव्यू टैकल करने के लिए बहुत ही तैयार हो जाते हो। एंड इनका अभी स्कॉलरशिप टेस्ट भी आप जैसे ही अप्लाई करते हो आपका स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, जिसमें आपको एडिशनल 30% 30,000 का ऑफ मिलता है। अदर देन that आपको 10,000 का एक्स्ट्रा ऑफ मिल रहा होता है जैसे ही आप अप्लाई करते हो। ये अर्ली बर्ड ऑफर है, तुरंत आप ले सकते हो। And definitely other than that आपको कोड वगैरह भी, आपको कूपन कोड वगैरह भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो आप यूज कर सकते हो। उसको यूज करने के बाद आपको एडिशनल जो भी ऑफ वगैरह रहता है वो आपको मिल जाता है। 2000 का I think so of मिल जाता है, वो आपके लिए बेनिफिशियल रहता है। अदर देन that आप तुरंत स्टार्ट कर सकते हो। एंड आपको अगर ये डाउट है कि भैया मैं स्टार्ट करता हूँ, मेरे को पता नहीं समझ में आया मैं कोप अप कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, तो लाइव क्लासेस आप कोप अप कर लोगे। एंड अभी भी डाउट है तो भैया इनके 10 डेज की रिफंड पॉलिसी है, 10 दिन में आप रिफंड ले सकते हो। एंड ये लोग EMI, आपको एक बार में पैसे नहीं देने की जरूरत है, आपको EMIs available हैं, आप अपने हिसाब से मंथली बेसिस पे EMI बना लो, उसके हिसाब से आप पे कर सकते हो, आपके ऊपर भी लोड नहीं पड़ रहा होता है। एंड ये सारी कंपनीज जो हायर कर रही होती है, 500 plus companies are there that are hiring, and these are the that is Shubham बस एक बंदे नहीं थे, उनके अलावा और भी बंदे जिन्होंने अपना करियर ट्रांजिट किया, करियर गैप के बाद फील्ड में घुसे हैं, कॉर्पोरेट में अच्छी अच्छी फील्ड में घुसे हैं, करियर अपग्रेड किया, डिफरेंट फील्ड से data science फील्ड में घुसे हैं, उसके बाद करियर रीलॉन्च भी किया। तो आप भी कर सकते हो। किस चीज का इंतजार कर रहे हो? अगर आप वेट कर रहे हो कि भैया मैं भी घुसना चाहता हूं, मैं भी करना चाहता हूं, डेफिनेटली आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, टैप करके अभी जाके चूज आउट करो। इनका मीडियन पैकेज के बारे में दिया, हाईएस्ट पैकेज 35 लाख का गया हुआ है, 280 हर week about 280 plus opportunities available हो रहे हैं डेफिनेटली, तो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। अदर देन that क्या क्या टॉपिक्स हैं वो कवर हो रहे हैं, तो आपको ये सारे टॉपिक्स पढ़ने को मिल रहे होते हैं। सीक्वल के बारे में पढ़ रहे होते हैं, पाइथन के बारे में, स्टैटिस्टिक्स, EDA के बारे में पढ़ रहे होते हैं, मशीन लर्निंग, बिजनेस इंटेलिजेंस, ये सारी चीजें हम लोग पढ़ रहे होते हैं, तो हमारे लिए बेनिफिशियल रहता है। हम लोग ट्रांजिट करना ईजी हो जाता है। हम लोग टूल्स के बारे में पढ़ रहे होते हैं, जो भी technology, because data field is all about tools, काफी ढेर सारे टूल्स हैं जो हम लोग को सीखने पड़ते हैं एंड जानने पड़ते हैं टेक्नोलॉजीज टूल्स के बारे में, ताकि हम लोग ईजिली ट्रांजिट कर सकें। वो सारी चीजें हमें मिल रही होती हैं। कैपस्टोन प्रोजेक्ट वगैरह मिल रहा होता है एंड इलेक्टिव्स हैं, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप आगे, because data field में बहुत ढेर सारे डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स हैं। आपको पावर BI, data analyst की तरफ घुसना है, बिजनेस एनालिस्ट के तरफ घुसना है, मशीन लर्निंग इंजीनियर के तरफ घुसना है, AI engineer की तरफ घुसना है। आप कोई भी फील्ड चूज आउट कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी आपके एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से। एंड अदर देन that आपको ये सारे प्रोजेक्ट्स बनवाए जा रहे होते हैं, क्रेडिट कार्ड अप्रूवल का प्रेडिक्शन, उसके बाद हेल्थ इंश्योरेंस का प्रेडिक्शन, बैंक टर्म डिपॉजिट का प्रेडिक्शन, ये सारी चीजें आपको पढ़ाई जा रही होती है, सिखाई जा रही होती है, आप बना रहे होते हो खुद ही, तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगे। एप्लीकेशन बेस्ड लर्निंग के थ्रू हम लोग सीख रहे होते हैं। तो यही सारी वीडियो थी। अगर आपको अभी भी डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, तो नीचे कॉमेंट करके बोलो, I will try to help you. And ऐसी चीजें हम लोग लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट है कमेंट करके पूछ लेना। कमेंट में मैंने भी पिन कमेंट में भी आपको लिंक दे दिया है, आपको जाके क्वेरी वगैरह कुछ सॉल्व आउट करवानी है, कुछ देखना है, कुछ पूछना है, तो डेफिनेटली आप वहां जाके आप इनरोल करके तुरंत रिक्वेस्ट कर सकते हो कॉल बैक को। तो यही सारी वीडियो थी, डेफिनेटली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, ध्यान रखना।